नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज एक बार फिर से आपके अपने चैनल Learning Empire पर मेरे यानी अनु के साथ। And as well can see on our screens, आज का हमारा टॉपिक है INSIGHTS का EDITORIAL DISCUSSION, जिसमें स्पेसिफिकली आज हम बात करेंगे इंडिया की economy के बारे में। तो इंडिया को ज़रूरी है कि वो Fiscal Council बनाए अपनी economy को सुधारने के लिए, क्योंकि हाल फिलहाल में जो कंडीशन चल रही है इंडिया की, उससे तो सिर्फ एक ही बात याद आती है, एंड that is आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया। कैसे, विदाउट एनी फर्दर डिले चलिए जानते हैं। तो हुआ क्या है दोस्तों कि अगर इंट्रोडक्शन की बात की जाए तो fiscal सिचुएशन जो भारत में है वो बहुत ज़्यादा सीवियर स्ट्रेस झेल रही है, और ये बात कोविड नाइन्टीन से पहले की है। कोविड नाइन्टीन से पहले ही भारत की जो fiscal सिचुएशन थी वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन जब से आया है, इस सिचुएशन ने, इस पेंडेमिक ने भारत की अर्थव्यवस्था की एक तरीके से कमर तोड़कर रख दी है। अगर बात की जाए एस्टिमेट की, तो सीएजी यानी controller and auditor controller general of accounts CGA ने एस्टिमेट लगाया है कि 2019-20 के लिए सेंटर का जो fiscal deficit है वो 4.6% रहने की संभावना है, यानी कि 0.8% higher than the revised estimate. तो यानी जो एस्टिमेट ऑलरेडी budget में लगाया गया था, इससे ये बहुत ज़्यादा आगे निकल के हमें देखने को मिल रहा है। यही बात अगर हम ब-, करें दोस्तों, तो करंट ईयर्स के लिए जो जीडीपी में पहले एस्टिमेट लगाया गया था वो 3.5% था कि हमारा जो घाटा है 3.5% तक रहने की संभावना है, क्योंकि हमारे रिवेन्यूज़ में लगातार कमी आ रही है, डिक्लाइन होता जा रहा है। लेकिन ये जो एस्टिमेट लगाया गया था इससे डबल एस्टिमेट अब दोबारा लगाया गया है और ये 7% ऑफ जीडीपी है। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा बड़ा नुकसान इंडियन गवर्नमेंट को झेलना पड़ रहा है, भारत को झेलना पड़ रहा है। इसको अगर हम कंसोलिडेट करके बात करें, यानी यूनियन और स्टेट इन दोनों का एक, एक साथ मिलाकर इसको कंपाइल करके अगर हम बात करें तो ये जो deficit है जीडीपी का 12% से भी ऊपर जा सकता है। तो, तो जो घाटा दोस्तों, अगर हम 10% ऑफ जीडीपी की बात करें तो आप सभी को याद होगा कि आर्थिक पैकेज कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए मई में जो लॉन्च किया गया था वो 20 लाख करोड़ का था, तो वो जीडीपी का 10% था। इससे भी ज़्यादा घाटा हमें यहाँ देखने को मिल रहा है अगर हम यूनियन और स्टेट इन दोनों के घाटे को कंपाइल कर दें। और अगर डेट की बात की जाए तो ये तो 85% तक जा रहा है। तो दोस्तों सिचुएशन बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है। अगर हम इस सिचुएशन में ऑफ budget लायबिलिटीज़ को भी ऐड कर दें तो फिर सीरियसली, सीरियसली सिचुएशन बहुत ज़्यादा अलार्मिंग हो जाएँगी और गवर्नमेंट को जल्दी से जल्दी कुछ ना कुछ एक्शन लेने की ज़रूरत है ताकि हम अपने इस घाटे को कम कर सकें। fiscal deficit को आप कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि जो हमारी आमदनी है वो अठन्नी है और जो खर्चा है वो रुपया है, यानी हमारी आमदनी से ज़्यादा जब हमारा खर्चा हो जाए तो उसको बोला जाता है fiscal deficit. और fiscal deficit Indian economy में ऑलरेडी था, coronavirus पेंडेमिक से आने से पहले था, ऑलरेडी स्ट्रेस में थी हमारी economy, लेकिन जैसे ही पेंडेमिक आया है, इस पेंडेमिक ने हमारी economy को बिल्कुल बर्बाद करने की ठान ली है। और इसी वजह से दोस्तों जो आंकड़े निकल के आ रहे हैं, जो नंबर निकल के आ रहे हैं, वो सीरियसली डराने वाले हैं। I mean really 12% ऑफ जीडीपी का अगर हमें नुकसान होगा तो बहुत बड़ी और भयानक सिचुएशन है। इसी सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए कैग ने यानी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ने 2018 में एक रिपोर्ट पेश की थी और इस रिपोर्ट में उन्होंने कहा था कि हमें budget में ट्रांसपेरेंसी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। किस तरीके से पैसा खर्च हो रहा है, कितना revenue आ रहा है, कितनी कमाई हो रही है, हर चीज़ को ध्यान में रखते हुए पारदर्शिता होनी चाहिए। इसलिए दोस्तों हमेशा सवाल खड़े होते हैं budget को लेकर कि वो कितना व्यापक है, यानी कितना कॉम्प्रिहेंसिव है, उसमें ट्रांसपेरेंसी किस हद तक की है और अकाउंटेबिलिटी कब किसकी कि, कि, किस लेवल तक होनी चाहिए। तो दोस्तों इस हिसाब से जो है budget में इस तरीके के क्वेश्चन हमेशा ही उठते आए हैं। कैग के द्वारा ये भी कहा गया था कि हमारी गवर्नमेंट की जो आदत है ये एक परंपरा सी बन गई है कि हम अपने टारगेट को पोस्टपोन करते रहते हैं। 2025 तक अगर किसी प्रोजेक्ट को पूरा करने में हमें 50 करोड़ रुपए पे करने पड़ेंगे, वो budget जो है यानी जो उस प्रोजेक्ट का जो budget है वो 50 करोड़ है यदि हम उसको 2025 तक पूरा कर ले। लेकिन ये जो हमारी डेडलाइन है, हमारी ऐसी परंपरा बन गई है कि हम इस डेडलाइन को आगे शिफ्ट करते रहते हैं और ये डेडलाइन अगर 2030 तक पहुंच जाती है तो सेम प्रोजेक्ट जो 50 करोड़ में पूरा होना था वो अब 100 करोड़ में पूरा होगा। यानी इस तरीके से एक प्रैक्टिस बन गई है, एक परंपरा बन गई है सरकार की कि वो अपने टारगेट को आगे पोस्टपोन करती रहती है। जो प्रोजेक्ट है उनको पूरा करने के जो टारगेट है हमने कई बार देखे हैं कि ये पोस्टपोन होते रहते हैं। इसी के साथ ही नॉन सेटलमेंट ऑफ बिल या फिर ऑफ budget financing, इस तरीके के जो चीज़ें हैं ये चीज़ें क्या करती हैं, हमारे deficit को और भी ज़्यादा आगे बढ़ा देती हैं। यानी कि अगर इन आदतों पे, इस परंपराओं को कंटेन कर लिया जाए या इन पे थोड़ा सा कंट्रोल कर लिया जाए तो हम पूरी तरीके से कोशिश कर सकते हैं कि जो हमारा घाटा हो रहा है उसको हम बहुत कम कर दें, यानी fiscal deficit को हम अपने कंट्रोल में लेके आ सकते हैं। इसी रिगार्डिंग दोस्तों एक एक्ट है, fiscal responsibility and budget management act, F R B M act इसको बोला जाता है, 2016-17 का एक्ट है ये। इसको ध्यान में रखते हुए इसके कंप्लायंस पे सी ए जी की तरफ से एक रिपोर्ट पेश की गई थी 2018 में। इस रिपोर्ट में सी ए जी ने कहा है कि इंडियन गवर्नमेंट क्या करती है कि वो अपनी लायबिलिटीज़ को, अपनी देनदारी को, जितना उसको पैसा देना है लोन के रूप में या लोन की पेमेंट के रूप में, इसको छुपाने के लिए कई तरीके के वो एक्शंस ले लेती है। तो यानी कि हमारी जो भी लायबिलिटी बनती है उस लाइबिलिटी को छुपाने के लिए गवर्नमेंट जो है कई प्रकार के एक्शन ले लेती है। कुछ एक्शन यहाँ पे कोट किए गए हैं, जैसे कि this include special banking arrangement for covering arrears of fertiliser subsidy. तो दोस्तों हो क्या रहा है, फर्टिलाइजर सब्सिडी, सब्सिडी के रिगार्डिंग जो एरियर होता है उसको कवर करने के लिए गवर्नमेंट के द्वारा स्पेशल बैंकिंग अरेंजमेंट कर दिए जाते हैं, शॉर्ट टर्म बॉन्ड इशू कर दिए जाते हैं, अनसिक्योर्ड लोन इशू कर दिए जाते हैं। एक और बात ये है कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को ये बोला गया था कि वो अपनी सब्सिडी मीटिंग सब फूड सब्सिडी और एरियर को मीट करने के लिए, इनको पूरा करने के लिए नेशनल स्मॉल सेविंग फंड से बोरो कर सकती है पैसा। तो इस तरीके से दोस्तों हम अपनी लाइबिलिटीज़ को छुपाने के लिए तिकड़मबाजी करते रहते हैं, जुगाड़ करते रहते हैं, और जिस वजह से जो हमारी रियल लाइबिलिटी है वो बहुत हद तक छुप जाती है। और ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये कैग की रिपोर्ट में कहा गया है। फाइनेंसिंग इरिगेशन प्रोजेक्ट, इसी तरीके से दोस्तों दूसरा एग्जांपल यहाँ दिया गया है कि जो इरिगेशन प्रोजेक्ट्स होते हैं आप उनको फाइनेंस करने के लिए लॉन्ग टर्म इरिगेशन फंड यानी एल टी I F नाम से एक फंड क्रिएट कर देते हैं, और ये जो फंड है नाबार्ड के द्वारा क्रिएट किया जाता है, यानी national bank for agriculture and rural development के द्वारा क्रिएट किया जाता है। एक तरफ तो आप इरिगेशन प्रोजेक्ट को फाइनेंस करने के लिए नाबार्ड की हेल्प से एल टी I F का निर्माण कर रहे हैं, दूसरी तरफ रेलवे प्रोजेक्ट को फाइनेंस करने के लिए आप क्या कर रहे हैं, इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन से आप पैसा उधार ले रहे हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो ये दिखाते हैं कि गवर्नमेंट अपनी लायबिलिटीज़ को छुपाने के लिए कई प्रकार के एक्शंस ले रही है, और ये सिर्फ एक चीज़ पे फोकस कर रही है, और वो ये है कि लायबिलिटीज़ को किसी भी तरीके से छुपाया जाए। इसी लिहाज से दोस्तों वेरियस कमीशंस की क्या रिकमेंडेशन है, रिकमेंड ये है कि budget को कॉम्प्रिहेंसिव, ट्रांसपेरेंट और अकाउंटेबल बनाने के लिए थर्टींथ फाइनेंस कमीशन ने सीधा सीधा ये रिकमेंड कर दिया है कि एक कमेटी का निर्माण किया जाना चाहिए और ये कमेटी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा ही बनाई जानी चाहिए। बाद में इस कमेटी का ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है Fiscal Council में, और ये Fiscal Council क्या काम करेगी, ये एनुअल इंडिपेंडेंट पब्लिक रिव्यू करेगी एफ आर बी एम कंप्लायंस का। तो एनुअल लेवल पे यानी हर साल सालाना इंडिपेंडेंटली पब्लिक रिव्यू करेगी एफ आर बी एम कंप्लायंस का। इसी के साथ ही एक और चीज़ को रिव्यू किया जाएगा और वो ये है कि F R B M road map को पूरा करने के लिए जो भी पॉलिसी डिसीजंस लिए गए हैं उन सभी का fiscal इम्पैक्ट क्या पड़ा है। ये कमिट ये रिकमेंडेशन है जो कमीशंस के द्वारा दिए गए हैं। <clears throat> इसी प्रकार का कुछ same recommendation F R B M review committee के द्वारा भी दिया गया है। इस कमेटी के द्वारा ये कहा गया है कि एक इंडिपेंडेंट रिव्यू कमेटी का निर्माण किया जाना चाहिए और ये जो रिव्यू कमेटी होगी फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा इसको अपॉइंट किया जाएगा। और हाँ, फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा इसको अपॉइंट किया जाएगा। इसी वजह से फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन ने ये रिकमेंड किया है कि एक इंडिपेंडेंट Fiscal Council एस्टेब्लिश की जानी चाहिए और ये जो Fiscal Council है पार्लियामेंट के द्वारा इसको एस्टेब्लिश किया जाना चाहिए। और ये किस तरीके से एस्टेब्लिश होगी? एफआरबीएम एक्ट में नए सेक्शंस ऐड करके, यानी कि अमेंडमेंट की बात चल रही है एफआरबीएम एक्ट में। आने वाले समय में क्या होता है ये आगे चल के पता चलेगा। अगर यहाँ पर बात करें हम मैंडेट की, तो इंडिपेंडेंट Fiscal Council का मैंडेट क्या होगा? तो दोस्तों जो Fiscal Council है ये इंडिपेंडेंट fiscal इंस्टीट्यूशन के रूप में काम करेगा। इसका मेन मैंडेट क्या होगा? सिर्फ एक ही उद्देश्य होगा और वो ये है कि पब्लिक फाइनेंस को सस्टेनेबल करना और उसकी स्टेबलाइजेशन को प्रमोट करना, यानी कि हमारा जो पब्लिक फाइनेंस है इस पे हर तरीके से सुधार लाना। Fiscal Council को कैसे डिफाइन किया जाता है? Fiscal Council को ऐसे डिफाइन किया जाता है कि ये एक पब्लिकली फंडेड एंटिटी होगी, यानी कि जिसमें हमारा टैक्स का पैसा जाता है या revenue कमाया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, तो उस सभी की देखरेख का काम इसके द्वारा किया जाएगा। तो पब्लिक का पैसा जितना भी आता है गवर्नमेंट के पास, ये उसकी वो फंडेड एंटिटी होगी। इसमें जो स्टाफ होगा वो नॉन इलेक्टेड स्टाफ होगा, यानी जो नेता है वो सभी इसके मेंबर नहीं बन सकते हैं। इसमें जो स्टाफ होगा वो नॉन इलेक्टेड स्टाफ होगा, उनका सिर्फ एक मैंडेट होगा और वो मैंडेट ये होगा कि fiscal परफॉर्मेंस पर्टिकुलर ईयर में भारत सरकार की या indian economy की fiscal परफॉर्मेंस कैसी रही है उसका बिना किसी भेदभाव के डाटा प्रोवाइड कराना। इतना ही नहीं, उसको एनालिसिस करना तो ठीक है, लेकिन इसी के साथ ही अगर कोई इम्प्रूवमेंट होती है तो उसमें एडवाइस देना, सजेशन देना और गवर्नमेंट को गाइडेंस करने का काम भी ये जो काउंसिल है इसके द्वारा किया जाएगा। और ये जो गाइडेंस है पॉजिटिव हो सकती है या नॉर्मेटिव पर्सपेक्टिव पे भी हो सकती है। तो आप इसको मैंडेट कह लीजिए या की एस्पेक्ट्स कह लीजिए, ये इस Fiscal Council का मैंडेट होने वाला है। ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं ये क्या करते हैं? Fiscal policy को सस्टेनेबल बनाने के लिए ये ऑब्जेक्टिव और साइंटिफिक एनालिसिस के बेसिस पे आधारित होंगे। इससे हमें क्या फ़ायदा होगा? फ़ायदा कई प्रकार के होंगे। सबसे पहली बात कि अनबायस्ड रिपोर्ट पब्लिश की जाएगी पार्लियामेंट के अंदर, यानी पेश की जाएगी पार्लियामेंट के अंदर ऐसी रिपोर्ट जिसमें किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होगा। जब ऐसी रिपोर्ट पेश की जाएगी तो इससे क्या होगा कि पार्लियामेंट में जो डिबेट का लेवल है उसको राइज किया जा सकेगा, उसको बढ़ाया जा सकेगा। इससे क्या होगा कि ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी और अकाउंटेबिलिटी बढ़ेगी गवर्नमेंट के खर्चों को लेकर। दूसरी बात यह है कि गवर्नमेंट जो प्रोग्राम्स इनिशिएट करती है, जो पॉलिसीज़ बनाती है, और ये जो पॉलिसी है पॉपुलिस्ट शिफ्ट की तरफ जाती है, यानी एक सर्टेन जनता, जनता के एक सर्टेन ग्रुप को लोक लुभाने के लिए कई सारी पॉलिसी बनाई दी जाती है या प्रोग्राम इनिशिएट किए जाते हैं, तो उनमें जो भी कॉस्ट आती है उस सबको ये एनालाइज करेगी साइंटिफिकली।
उससे क्या होगा कि ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी और जो पॉलिटिकल साइकिल है पॉपुलिस्ट शिफ्ट तक जाने का, इसको डिस्करेज करने का काम किया जाएगा। इससे क्या होगा कि अकाउंटेबिलिटी बढ़ जाएगी, सरकार की जो जवाबदेही है वो बढ़ जाएगी। कहने का मतलब ये है कि सरकार जितने भी प्रोग्राम्स इनिशिएट करती है लोक लुभावन तरीके से उन सभी प्रोग्राम्स में जो कॉस्ट है उनका साइंटिफिक लेवल पे एनालिसिस किया जाएगा। इस बेसिस पे जब पार्लियामेंट में डिबेट होगी तो डिबेट का जो लेवल है वो भी राइज हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा। इस वजह से ट्रांसपेरेंसी आएगी और गवर्नमेंट की जो अकाउंटेबिलिटी है उसके खर्चों को लेकर, उसकी नीतियों को लेकर ये और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। नेक्स्ट अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो साइंटिफिक एस्टिमेट, ये जो पॉलिसी है, ये जो काउंसिल है, ये कैसे काम करेगी? साइंटिफिक एस्टिमेट्स लगाएगी। जो भी प्रोग्राम्स होते हैं इनिशिएट किए जाते हैं, फोरकास्ट किया जाता है, तो इनमें क्या होता है कि जब साइंटिफिक एस्टिमेट लगाया जाएगा तो इससे क्या होगा कि पब्लिक अवेयर होगी। पब्लिक किस बारे में अवेयर होगी? fiscal इम्प्लीकेशंस के बारे में अवेयर होगी। गवर्नमेंट कितना revenue कमा रही है, गवर्नमेंट का खर्चा कितना हुआ है, किस पॉलिसी में कितना खर्चा लगा है, कितने खर्चे की ज़रूरत थी या नहीं थी, हर चीज़ को लेकर, हर चीज़ के लिहाज से पब्लिक अवेयर हो जाएगी। तो पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के बाहर, दोनों तरफ गवर्नमेंट की जो जवाबदेही है वो बढ़ जाएगी। Finally the council will work as a conscience keeper, यानी लोगों की जो अंतरात्मा है उसको जगाने का काम किया जाएगा in monitoring rule based policies. तो रूल बेस्ड पॉलिसी के बिहाफ पे कंसाइंस कीपर का काम करेगी ये काउंसिल। इससे क्या होगा? अवेयरनेस बढ़ेगी, लेवल ऑफ डिबेट बढ़ेगा पार्लियामेंट के अंदर और बाहर दोनों तरफ। तो इस तरीके से दोस्तों जो ये काउंसिल है बेसिकली क्या काम करेगी? ये काम करेगी गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं उनको किस तरीके से नियंत्रित किया जा सके, किस तरीके से उनको साइंटिफिक साइंटिफिक तरीके से रेगुलेट किया जा सके, जिससे कि जो budget है वो ट्रांसपेरेंट हो जाए और गवर्नमेंट की जो अकाउंटेबिलिटी है वो बढ़ जाए। अब अगर इनके इंपॉर्टेंट टास्क की बात करें, यानी जितने भी ये इंडिपेंडेंट fiscal इंस्टीट्यूशंस हैं, इनके मेन काम क्या होते हैं? पहली बात तो ये है कि जो भी पॉलिसीज़ और प्रोग्राम्स होते हैं उनको इंडिपेंडेंट तौर पर एनालिसिस करना, रिव्यू करना, मॉनिटरिंग करना और इवेल्युएशन करना। तो ये किसके पॉलिसी और प्रोग्राम को मॉनिटर करते हैं? गवर्नमेंट के fiscal policy और प्रोग्राम को मॉनिटर कर, करने का काम आईएफआई के द्वारा किया जाता है। दूसरी बात यह है कि मैक्रो इकोनॉमिक या बजटरी प्रोजेक्शन को और बेहतर करना, उनको रिव्यू करना, ठीक है। नेक्स्ट ये है कि costing budget and policy proposals. Government के जो भी प्रोग्राम्स हैं, जो भी पॉलिसीज़ हैं, अगर वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली हैं तो आईएफआई क्या काम करता है, उनके उनका एक अल्टरनेटिव प्रोवाइड करा देता है जिसमें कॉस्ट भी कम होता है और वो इफेक्टिव भी उसी लेवल की होती है। तो ये काम भी आईएफआई के द्वारा ही किया जाता है।
अब अगर बात की जाए दोस्तों तो over the years monitoring compliance with fiscal rules and costing policies and programmes have become major task of these councils. और जिस तरीके के अभी गवर्नमेंट के द्वारा पॉलिसीज बनाई जा रही हैं उनका अल्टरनेटिव प्रोवाइड कराना या उनमें इम्प्रूवमेंट लाना ही इन आई एफ आईज का मेन टास्क हाल फिलहाल के वर्षों में बन चुका है। अब अगर बात की जाए दोस्तों तो ओ ई सी डी यानी कि organisations for economic cooperation development 2013, इसने क्या किया है, इसने डॉक्यूमेंट किया है उन सभी प्रिंसिपल्स को जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सक्सेसफुल Fiscal Council के लिए, यानी सक्सेसफुल इंडिपेंडेंट Fiscal Council के लिए कुछ नाइन इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं जो ओ ई सी डी ने ऑलरेडी बता दिए थे। और ये नौ इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं जैसे लोकल ओनरशिप हो गया, इंडिपेंडेंस एंड नॉन पार्टिजनशिप हो गया यानी पक्षपात रहित हो गया, mandate, resources, relationship with legislature, access to information, transparency, communication, communication और एक्सटर्नल इवेल्युएशन। तो ये नौ ऐसे हेड्स हैं जो ओ ई सी डी के द्वारा 2013 में बता दिए गए थे और ये जो हेड हैं ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि ऑटोनॉमी को इंश्योर किया जा सके, अनबायसनेस को इंश्योर किया जा सके, ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर किया जा सके और इसी के साथ ही इफेक्टिव और अकाउंटेबल काउंसिल्स का निर्माण किया जा सके। तो यदि किसी भी कंट्री को इफेक्टिव आई एफ आईज का निर्माण करना है तो उसके लिए ये जो नो हेड्स हैं इनको फुलफिल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब अगर यहाँ पर बात की जाए तो इंडिपेंडेंट fiscal इंस्टीट्यूशंस यानी आई एफ आई, इनका डाइवर्स रोल होता है, मोर एक्सेप्टेंस होती है। अब I am F के द्वारा यानी जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है इसके द्वारा कहा गया था कि 2014 तक पूरी दुनिया में 36 ऐसे देश हैं जहां पर आई एफ आई अभी ऑपरेट कर रहा है, ये काम कर रहा है। लेकिन 2014 के बाद काफ़ी और कंट्रीज में आई एफ आईज का जो एस्टेब्लिशमेंट है वो हो चुकी है। ये जो कंट्रीज हैं इनका जो एजेंडा है आई एफ आईज का वो सेम है और वो क्या है, एक वॉचडॉग के रूप में काम करना। लेकिन इनका जो फंक्शन है, इनका स्ट्रक्चर, इन सब में डाइवर्सिटी है, लेकिन फिर भी इनका जो एजेंडा है वो सेम है। अब अगर बात की जाए कि जो 36 नेशंस की हम बात कर रहे हैं वहां पे अगर आई एफ आई है तो ये कितना इफेक्टिव, इनकी इफेक्टिवनेस क्या है या किस लेवल तक ये इफेक्टिव साबित हुए हैं उस पर्टिकुलर कंट्री के लिए। I am F की स्टडी से ये पता चला है दोस्तों कि जहां पे आई एफ आई काम करता है यानी इंडिपेंडेंट fiscal इंस्टीट्यूशन काम करता है, वहां पे जो प्राइमरी बैलेंसेस होते हैं वो स्ट्रोंगर होते हैं। गवर्नमेंट को अपने fiscal पॉलिसीज को प्रोजेक्ट करने में, उनको प्रोजेक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है आई एफ आई के द्वारा। Countries with IFIs tend to have more accurate macroeconomic and budgetary forecast. तो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट फोरकास्ट निकाले जा सकते हैं अगर किसी कंट्री में आई एफ आई ऑलरेडी ऑपरेट कर रहा हो तो।
आईएफआई क्या काम करता है? आईएफआई पब्लिक को अवेयर कर देता है। fiscal policy जब बनाई जाती है तो fiscal policy के रिगार्डिंग लोगों में अवेयरनेस का काम आईएफआई कर देता है। जब लोग अवेयर हो जाते हैं, जागरूक हो जाते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो सवाल पूछते हैं। Inside and outside the parliament government से जब सवाल पूछे जाते हैं तो जो डिबेट का लेवल है वो बढ़ जाता है, यानी ट्रांसपेरेंसी, एक्यूरेसी बढ़ जाती है। अब अगर यहाँ पर दोस्तों तीन अलग-अलग जगहों की केस स्टडी की बात की जाए, जैसे बेल्जियम हो गया, चिल, चिले हो गया, या यूके हो गया, इन तीनों की अगर हम केस स्टडी करें तो हमें ये पता चलता है कि आईएफआई जो है fiscal परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने में इसने बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया है। सबसे पहले बात करते हैं बेल्जियम की। तो बेल्जियम की जो गवर्नमेंट है वो लीगली रिक्वायर करती है कि वो मैक्रो इकोनॉमिक फोरकास्ट जो फेडरल प्लानिंग ब्यूरो के द्वारा किए जाते हैं इनको एडॉप्ट करे, और ऐसा करने के लिए वो लीगली बाउंडिंग है। और जब ऐसा होता है दोस्तों, तो जब इस फेडरल प्लानिंग ब्यूरो के द्वारा जो भी मैक्रो इकोनॉमिक के फोरकास्ट होते हैं इनको अडॉप्ट किया जाता है, तो इससे बायसनेस को ख़त्म किया जाता है और जो एस्टिमेट्स होते हैं वो एक्यूरेट होते हैं। ठीक है, budget को लेकर के जो एस्टिमेट होते हैं, fiscal policy को लेकर जो एस्टिमेट होते हैं वो एक्यूरेट होते हैं। चिले में क्या हो रहा है? चिली में दो इंडिपेंडेंट बॉडी काम कर रही है, पहला है ट्रेंड जीडीपी और दूसरा है reference copper, reference copper price. और इन्होंने क्या किया है, चिले की गवर्नमेंट को ग्रेटली हेल्प किया है वो अपने budget फोरकास्ट को इम्प्रूव करने में। यूके में भी सेम चीज़ देखने को मिली है, budget responsibility, office for budget responsibility नाम से एक इंडिपेंडेंट ऑफिस है और इसने भी यूके की बहुत ज़्यादा मदद की है कि वो अपनी fiscal सस्टेनेबिलिटी को रिस्टोर कर सके। तो अगर हम इन सभी कंट्रीज़ के बारे में पढ़ते हैं तो हमें जो एविडेंस मिलते हैं उससे एक ही बात निकलकर सामने आती है और वो ये है कि Fiscal Council स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस डालती है fiscal परफॉर्मेंस पे, particularly when they have formal guarantees of independence. यानी जब वो इंडिपेंडेंट गारंटी के साथ आते हैं तो किसी भी कंट्री की जो fiscal परफॉर्मेंस होती है इसमें बहुत हद तक सुधार ये कर देते हैं। अब अगर हम बात करें तो सवाल ये आता है कि हम क्या करें अगर सरकार फेल हो जाती है तो। The final word, what do we do when the government fail. सबसे बड़ा सवाल यही है कि अगर सरकार फेल हो गई तो हम क्या करेंगे। दोस्तों यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि एक ऐसा सिस्टम बनना चाहिए, एक ऐसा इंस्टीट्यूशन होना चाहिए जो गवर्नमेंट की पॉलिसी, उनके प्रोग्राम्स पे चेक और बैलेंस का काम करे। ठीक है, इसी रिगार्डिंग Fiscal Council क्या काम करती है, ये एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन बन के सामने आ रही है जिससे कि रूल बेस्ड fiscal policy को इम्प्लीमेंट किया जा सके। ऑफ कोर्स ये एक सिल्वर बुलेट नहीं है, ठीक है, अगर पॉलिटिकल विल नहीं होगी, अगर पॉलिटिकल विल नहीं होगी तो फिर इस तरीके के इंस्टीट्यूट्स बनाने के बावजूद भी इनका कोई मायने नहीं रह जाते हैं, क्योंकि ट्रांसपेरेंसी आपको पॉलिटिकल विल के बेसिस पे ही इंश्योर करनी पड़ेगी।
अगर पॉलिटिकल विल नहीं होगी तो इन इंस्टीट्यूशंस के कोई मायने नहीं रह जाएंगे, ये उतने इफेक्टिव नहीं रह जाएंगे। लेकिन अगर पॉलिटिकल विल होगी तो फिर इस तरीके के इंस्टीट्यूशंस का कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि नेता अपनी खुद के इच्छा के अनुसार ट्रांसपेरेंसी बरत रहे हैं, इसी लेवल पे काम कर रहे हैं, तो फिर इस तरीके के इंस्टीट्यूशंस की ज़रूरत ही नहीं होगी। तो डिपेंड करता है दोस्तों, that it is also true, हम ये भी कह सकते हैं कि जो एफ आर बी एम एक्ट है इसके जो परिणाम हैं वो उनसे अभी ये निश्चित नहीं हो पाया है कि ये जो एक्ट है अनक्वालिफाइड सक्सेस है या नहीं है। लेकिन हाँ, हम इतना भी ज़रूर कह सकते हैं कि ये फेलियर भी नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट बात ये है कि ये जो एफ, ये जो, अ, एफ आर बी एम एक्ट है, the counter factual will show that things would have been much worse without it. I F I के बिना जो चीज़ें होंगी, जो समीकरण आएंगे और भी ज़्यादा बुरे हो जाएंगे। अगर इन समीकरणों को और भी ज़्यादा वर्स होने से बचाना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि I F I का निर्माण कर दिया जाए, जिससे कि गवर्नमेंट की अवेयरनेस फैलाई जा सके, लोगों में लोगों को अवेयर किया जा सके, लेजिस्लेचर्स को, पब्लिक को लार्ज स्केल पे अवेयर किया जा सके कि उनकी पॉलिसी या उनके प्रोग्राम्स किस लेवल तक हम उनको, अ, इम्प्रूव कर सकते हैं। कंक्लूजन के बेसिस पे हम क्या कह सकते हैं? The fiscal council will help in improving comprehensive transparency and accountability. यही तो चाहिए, सरकार के जो भी खर्चे हैं budget में कॉम्प्रिहेंसिवनेस आनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, अकाउंटेबिलिटी और भी ज़्यादा बढ़नी चाहिए, ये चीज़ होती है। और Fiscal Council ये सारी चीज़ों को इंश्योर करता है। लेकिन फिर भी अगर एक बार ये सारे मोटिव हम अचीव कर लेते हैं तो उसके बाद गवर्नमेंट को ज़रूरी है कि वो एक क्रेडिबल fiscal कंसोलिडेशन पाथ पे वापस से लौट जाए, जिससे कि गवर्नमेंट जो है आगे चल के अपने लेवल पे चीज़ों और भी अच्छे तरीके से मैनेज कर सके। तो यहाँ पे दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप सभी को आज के सेशन से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। If yes, तो do like, share and subscribe our channel and press the bell icon for more updates. Most importantly, stay home, stay safe. God bless you all. जय हिंद।